करीवन दस बजे के खरीब मुझे इतला मिली थी कि यहां पर आसिवनेगर पियस के साम में एक बच्चे के ओपर हमला हुआ और उसको जान से मानने की कोशिच की गई जैसा इतला मिली है हम लोग यहां पर पहुँचे तो पता चला यह जो बच्चे के ओपर जो जान ले हुआ हमला यहां पर किया गया उसका नाम खुद्दूस है और वो गंगावली रहने वाला है और खुदूद दिल और खुतूर खुतूर और जब हम लोग यहां पर आये तो उसको ऑलिव ऑस्पिडल में लाया गया था और एमर्जनसी वाड में रखा गया था जब कफसिलात हुआ कि कुछ महिनों पहले यह बंदा भी किसी के मडर में वाल था और हो सकता है यह शुबा है शायद यह वो एक रिवेंच हो सकता है और जब हम लोग यहां पर आया और जब हालात देके तो बड़ा क्रीटिकल हाला थे और इस बच्चे के जो घर वाले है जो वालदा है गर दूसरे के घरों में काम करकर अपना घर चलाते हैं और बाई यह जो काम करकर वो भी कर जाते हैं और बड़े घरीब घराने से यहां पर ऑलिव ऑस्पिडल में लाए थे और यहां से शिफ्टिंग के हालत में नहीं थे तो यहां पर हम लोग जमा हुए और हमारे सल्मान HYC की जानिब से यहाँ पे ऑलिव उस्पिडल में एक लाग रुपे फॉरण जबा किये गए ताकि बच्चे का इलाज फॉरी तोर पे शुरू किया जा सके और कोशिश की जा सके अगर जान बच सकती है तो बचा ही जाए हो सकता है अगे जाके वो अफने अपना रास्ता सुधार ले और बहुद से जब आप और हम मिलके जमाओते हैं तो हमारी ये कोशिश होना चाहिए कि लाज टाला ने जिस तरीके से भी नावाजा है उस चीज़ को इसको मार है अगर अल्ला की मर्जी होगे तो इंशाला बाया अमर होगी और सहथ से वो बाहर आएगा और फिर उम्मीद करते हैं कि वो अपना रस्ता सीधा कर लेगा इंशाला अगर अगर मुझे झाल लेफगाइ